नमस्कार, आप देख रहे हैं सिटी पोस्ट और मैं हूं अभिषेक मिश्रा। बिहार में कैबिनेट विस्तार की सुगबुगाहट सुनाई दे रही है और जाहिर है कैबिनेट विस्तार से जुड़ा हुआ जो सबसे बड़ा सवाल है वो सवाल यह है कि किन चेहरों को नीतीश कैबिनेट में जगह मिलेगी और कौन से चेहरे आउट होंगे, चाहे वो बीजेपी कोटे से हों या चाहे वो जेडीयू के कोटे से हों। लेकिन इस वक्त हम नीतीश कैबिनेट के विस्तार से जुड़ी हुई, जो कि होना तकरीबन तय है, वक्त चाहे जितना लगे, तो नीतीश कैबिनेट से नीतीश कैबिनेट के विस्तार से जुड़ी हुई एक एक्सक्लूसिव खबर लेकर आए हैं। सिटी पोस्ट आपको सबसे पहले बताने जा रहा है कि क्या होने जा रहा है। और ख़ासकर हमने आपको दो दिन पहले बताया था कि जो तीन विधायक वीआईपी में से आए हैं उनमें से दो का मंत्री बनना तकरीबन तय है। ये बात हमने इसलिए कही थी क्योंकि बीजेपी सांसद, जो मुजफ्फरपुर के सांसद हैं अजय निषाद ने कहा था कि तीन विधायकों में से दो मंत्री बनेंगे। लेकिन सवाल यह है कि हमारे पास क्या जानकारी है, तो बहुत सारी जानकारी है कैबिनेट विस्तार को लेकर और सिटी पोस्ट आपको वो जानकारी एक्सक्लूसिव बता रहा है। दरअसल तीन विधायक स्वर्णा सिंह, मिश्री लाल यादव और राजू सिंह, ये तीनों वीआईपी पार्टी को झटका देकर, मुकेश सहनी को झटका देकर बीजेपी में शामिल हो गए और इसमें से एक मंत्री बनने जा रहे हैं। राजू सिंह का मंत्री बनना तय है। तीनों विधायकों ने दिल्ली में बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा से भी बात की, मुलाकात की। क्या बात हुई, क्या मुलाकात हुई, आ, ये खुलकर सामने नहीं आया और जाहिर तौर पर ऐसी मुलाकातों में क्या बात होती है वो खुलकर सामने नहीं आता। आप अंदाज़ा लगा सकते हैं, कयास लगा सकते हैं, जानकारी जुटाने की कोशिश कर सकते हैं। तो सिर्फ राजू सिंह मंत्री बनने जा रहे हैं। सवाल यह है कि फिर मिश्री लाल यादव और स्वर्णा सिंह का क्या होगा? तो दोनों को एडजस्ट करने की तैयारी है। दोनों में से किस एक के बेटे को भी एडजस्ट किया जाएगा और दूसरे को भी एडजस्ट किया जाएगा। हम नाम नहीं बताएंगे किसके बेटे को दूसरी जगह एडजस्ट करना है। देखिए, मुकेश सहनी को झटका देने का इनाम तो तीनों को मिलेगा, लेकिन इनाम एक ही हो ये ज़रूरी नहीं है। राजू सिंह को मंत्री पद मिलेगा, वो मंत्री बनने जा रहे हैं, ये तकरीबन तय है। लेकिन स्वर्णा सिंह और मिश्री लाल यादव के लिए अलग अलग इनाम तय कर रखा है बीजेपी ने। तो एक के बेटे को एडजस्ट किया जाएगा और एक को भी एडजस्ट किया जाएगा, ये जानकारी निकलकर सामने आ रही है। लेकिन सहनी समाज से भी एक विधायक को मंत्री बनाया जाएगा। तलाश चल रही है, तलाश शुरू हो गई है और सहनी समाज का एक विधायक मंत्री बनेगा। मुकेश सहनी को इसी तरह से रिप्लेस किया जाएगा, यानी कि मुकेश सहनी की कमी पूरी करने के लिए उस समाज को प्रतिनिधित्व दिया जाएगा। हालांकि बिहार सरकार में मदन सहनी मंत्री हैं जेडीयू कोटे से, लेकिन सहनी समाज का भी एक मंत्री होगा। कैबिनेट विस्तार में, नीतीश कैबिनेट में सहनी समाज के एक व्यक्ति को जगह मिलेगी, ये भी बड़ी जानकारी निकलकर सामने आ रही है। तो कैबिनेट विस्तार से जुड़ी हुई जो जानकारी हमारे पास थी, सिटी पोस्ट ने आपको वो बताई है। एक्सक्लूसिव जानकारी सबसे पहले सिटी पोस्ट आपको बता रहा है। आगे आगे देखिए होता है क्या, कैबिनेट विस्तार में कितना वक्त लगता है। हो सकता है बोचहां उपचुनाव के बाद बिहार कैबिनेट का विस्तार हो, तो तस्वीर क्या होगी, वो कौन-कौन से चेहरे होंगे। हाँ, दो चेहरों के बारे में और हम आपको बता दें, बीजेपी कोटे से संजय मयूख और राणा रणधीर, इन दो लोगों का मंत्री बनना तकरीबन तय माना जा रहा है। यह भी जानकारी हमारे पास है जो सूत्र बताते हैं, लेकिन पूरी तस्वीर उसी दिन साफ होगी जब नीतीश कैबिनेट का विस्तार हो जाएगा, क्योंकि राजनीति में पल पल चीज़ें बदलती है और आखिरी वक्त तक चीज़ें बदल जाती है। हमने कई बार कई खबरों को लेकर जोखिम उठाया है, कई बार चीज़ें सही हो जाती हैं, कई बार चीज़ें गलत हो जाती हैं। तो हमारे पास मौजूदा वक्त में जो जानकारी है वो हम आपको बता रहे हैं। इस पूरी रिपोर्ट में इतना ही, इस पूरी खबर में इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद।